Dear students, YBN university के स्टूडेंट्स के लिए आज मैं बताने जा रहा हूं कि आप लोग अपना रिजल्ट कैसे चेक कर सकते हैं। आप किसी भी कोर्स, किसी भी सेशन के स्टूडेंट हैं तो YBN UNIVERSITY की साइट पे कैसे रिजल्ट चेक करेंगे। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, बहुत ही आसानी से रिजल्ट दिखेगा आपको। तो हम आपको दिखा रहे हैं कि कैसे रिजल्ट चेक करना है आपको, ठीक है। ये YBN UNIVERSITY की बिल्डिंग है, ठीक है। आगे हम आपको देखिए, सबसे पहले आपको गूगल क्रोम खोल लेना है या कोई भी ब्राउज़र आपके फ़ोन में है, ठीक है। और उस पर YBN UNIVERSITY का वेबसाइट टाइप करना है। वेबसाइट में है Y B N U, ये वेबसाइट है, डॉट ए सी फिर डॉट इन, ठीक है। ये YBN UNIVERSITY का ऑफिशियल वेबसाइट है, Y B N U dot A C dot in, ठीक है। ये कैपिटल में नहीं होना चाहिए और ये इसमें स्पेस कहीं नहीं होना चाहिए, तभी खुलेगा। Y B N U dot A C dot in, ठीक है। इसके अलावा और पुरानी वेबसाइट कोई नहीं है, फेक है, और यहीं से रिजल्ट दिखेगा आपका। तो हम वेबसाइट पे जाते हैं, Y B N U dot A C dot in website पे जाते हैं। तो एक विंडो सबसे आगे खुलता है, ये सामने वाला। इसमें देखिए यहाँ पे रिजल्ट लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे रिजल्ट लिखा हुआ है, यहीं से डायरेक्ट आप रिजल्ट देख सकते हैं, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ क्लिक कीजिए, सीधे आपका अगला पेज खुलेगा। उस पर आपको स्टूडेंट लॉगिन और है, वहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड मांगेगा। तो यूज़र आईडी और पासवर्ड वही होता है जो आपको इनरोलमेंट नंबर दिया जाता है, दस अंकों का, ग्यारह अंकों का, वही आपका यूज़र आईडी होता है, वही आपका पासवर्ड भी होता है, यानी अलग से नहीं निकलता है यूज़र आईडी पासवर्ड। तो कोई भी स्टूडेंट जिसका एडमिशन हुआ है उसको आईडी कार्ड मिला है, उस पर इनरोलमेंट नंबर आता है। जैसे एक स्टूडेंट है हमारा, उसका इनरोलमेंट आईडी नंबर उन्नीस जीरो सात triple zero one two nine है, ठीक है। उन्नीस जीरो सात उसका इनरोलमेंट आईडी है उन्नीस जीरो सात triple zero one two nine, ठीक है। तो एक स्टूडेंट का ये इनरोलमेंट नंबर है, इसको हम कॉपी कर लेंगे और फिर ये पासवर्ड के जगह पर सेम चीज़ डाल देंगे, यानी इनरोलमेंट नंबर को ही लिख देंगे या पेस्ट कर देंगे। लॉगिन करेंगे हम, ओटीपी के रूप में आपको सभी स्टूडेंट को केवल एक दो तीन चार डालना है, यानी कोई भी स्टूडेंट होगा उसको ओटीपी के रूप में वन टू थ्री फोर डालना है। अब यहाँ लॉगिन पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ बच्चे का डिटेल्स खुल जाएगा, ठीक है। अब हम रिजल्ट कहाँ से देखेंगे? अगर आपको आईडी कार्ड देखना है तो एडमिशन सेक्शन में जाइए, यहाँ आईडी कार्ड में बच्चे का आईडी कार्ड दिखेगा। चलिए हम देखते हैं, ये आईडी कार्ड पे हमने चेक किया, फिर यहाँ प्रिंट आईडी कार्ड पे जाएंगे तो यहाँ पे बच्चे का आईडी कार्ड खुल रहा है। जैसे एक हमारे स्टूडेंट हैं अतुल कुमार, ठीक है, इनका आईडी कार्ड खुल गया, ठीक है। यहाँ पे ये जो दिखा है ये इनरोलमेंट नंबर है, बाकी सारे डिटेल्स हैं इनके कोर्स के।
तो ये आईडी कार्ड है। थोड़ा पीछे जाते हैं, हम इनका रिजल्ट देखते हैं। उन्नीस बाईस सेशन के स्टूडेंट हैं, रिजल्ट इनका लास्ट सेमेस्टर का हो गया है। रिजल्ट चेक करते हैं। लास्ट सेमेस्टर का रिजल्ट यहाँ पे देखिए, डिटेल्स दिखा रहा है। जुलाई 2022 में एग्ज़ाम हुआ था। बैचलर ऑफ साइंस कोर्स है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है इनका सब्जेक्ट जो है, इनका ऑनर्स जूलॉजी है। और ये सिक्स सेमेस्टर का यानी लास्ट सेमेस्टर का रिजल्ट है। 500 में 313 नंबर हैं इनके। जो रिजल्ट देखना है तो दो तरीके से, यहाँ पे जो ये आपको सर्च बार दिया है, यहाँ चेक कीजिएगा तो आपको ऐसे रिजल्ट दिखाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको ऐसे सब्जेक्ट वाइज दिखा देगा, ठीक है। और आपको फुल मार्कशीट चाहिए तो यहाँ से देखिए, ये प्रिंट का ऑप्शन जो दिया है, देखिए यहाँ पे इनका फुल मार्कशीट दिखा रहा है। Bachelor of science PCM Atul Kumar, father name, enrolment number, exam held, ठीक है। ये इनका सब्जेक्ट डिटेल्स। अब देखिए इनको 500 में से 313 नंबर मिला है, लेकिन ये जो रिजल्ट बनता है वो S G P A C G P A based बनता है। यानी ये जो एस जी पी ए लिखा है सात, तो ये इनका ग्रेड पॉइंट है जो माना जाएगा रिजल्ट, क्योंकि अब एस जी पी ए में रिजल्ट आ रहा है सेमेस्टर सिस्टम में, तो ये तो सिक्स सेमेस्टर का केवल है। तो इनका जो फाइनल रिजल्ट होगा इनकी मार्कशीट में आएगा, सिक्स सेमेस्टर के मार्कशीट में बाकी पाँचों सेमेस्टर जोड़ के आएंगे तो वो फाइनल रिजल्ट होगा। तो ऐसे आप ऑनलाइन रिजल्ट चेक कर सकते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर देख सकते हैं। आपका सिलेबस है और आपका आईडी कार्ड है, आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, कई तरह की चीज़ें हैं। यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर आप सर्च करेंगे आपको मिलेगा। फिलहाल ये रिजल्ट के लिए वीडियो था और आपको आगे हम अपडेट देंगे फिर।